वैसे हम सभी पहले से ही जानते हैं कि वानडुंग असल में तांगुटुंग है, जो तानसेन और जीगू की बेटी है। आगे सीरीज में sea god blind date festival नाम से एक एपिसोड आएगा, जिसमें वानडुंग युहाओ को अपनी असली पहचान बताएगा। Sea god blind date festival साल में एक, एक बार होता है। उस दिन के रात को कई स्पेशल इवेंट्स होंगे और उनमें से एक है ब्लाइंड डेट, जिसमें श्रेक अकेडमी के स्टूडेंट्स अपने लवर्स को प्रपोज कर सकते हैं या किसी के साथ डेट पर जा सकते हैं। अब उसी रात को एक स्पेशल गेम चल रहा था, जिसमें श्रेक अकेडमी के मेल और फीमेल स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट कर रहे थे। सभी फीमेल स्टूडेंट्स ने ट्रेडिशनल मास्क के साथ एक जैसी कपड़े पहनी हुई थी और कोई भी उनके चेहरे नहीं देख सकता था। और अब मेल स्टूडेंट्स को एक एक करके सब फीमेल स्टूडेंट्स के सामने जाकर खुद को इंट्रोड्यूस करना था और साथ ही अपनी पावर लेवल भी दिखाना था। उसके बाद फीमेल स्टूडेंट्स अपनी पसंद के मेल स्टूडेंट को चुन सकती है। फिर एक एक करके सभी मेल स्टूडेंट्स फीमेल स्टूडेंट्स के सामने गए और अपनी ताकत दिखाने लगे। कुछ देर बाद युहाओ की बारी आ गई, लेकिन उसका ध्यान कहीं और था। वो वानडोंग को ढूंढ रहा था। वो कहता है, ये वानडोंग कहाँ है? मैंने उसे सुबह से नहीं देखा। वो यहाँ सी गॉड फेस्टिवल नहीं आया भी है या नहीं? इसके बाद युहाओ फीमेल स्टूडेंट्स के सामने जाकर खुद को इंट्रोड्यूस करने लगता है। हालांकि फीमेल स्टूडेंट्स अपना चेहरा छिपा रही थी, लेकिन युहाओ उनकी मार्शल सोल की पावर को सेंस करके पहचान लेता है कि मास्क के पीछे कौन कौन है। मगर जब युहाओ ने दूसरे नंबर पर खड़ी मिस्टीरियस फीमेल स्टूडेंट के बारे में जानने की कोशिश की तो वो कंफ्यूज होकर कहने लगा, ये फीमेल स्टूडेंट कौन है? इसके पास वानडोंग के जैसी सेन मार्शल सोल क्यों है? क्या वो वानडोंग की बहन हो सकती है? लेकिन अगर वो है भी तो क्या वो मेरे साथ डेट पर जाना चाहेगी? मेल स्टूडेंट्स के इंट्रोडक्शन के बाद फीमेल स्टूडेंट्स अपने पसंदीदा पार्टनर को चुनने लगी। फिर नंबर टू वाली लड़की की बारी आ गई। हर कोई सोच रहा था कि वो किसे चुनेगी। तभी वो मिस्टीरियस लड़की युहाओ की ओर जाती है और उसे चुन लेती है। ये देखकर युहाओ काफी हैरान रह जाता है। फिर पता चलता है कि दो और लड़कियों ने युहाओ को चुना था, उनमें से एक थी निंतिया। मैं आपको बता दूं, इसको हमने फ्रेशमैन एग्जाम के दौरान देखा था, शायद एपिसोड टेन था, जिसमें उसकी टीम युहाओ की टीम से हार गई थी। और तीसरी लड़की जिसने युहाओ को चूज किया वो कोई और नहीं बल्कि लिंगलोचन है। इसके बाद तीनों लड़कियां युहाओ के पास खड़ी हो जाती है। अब जब तीनों लड़कियों ने युहाओ को चुना है तो उन्हें युहाओ के सामने अपनी फीलिंग्स को कम फेस करना होगा। सबसे पहले लिंग लोचन कहती है, युहाओ तुम ही हो वो जो मुझसे मैच करता है, तुम मुझसे ज्यादा स्ट्रांग हो और मैं हमेशा तुम्हें देख भी आ रही हूँ। मुझे चूज करो, अगर तुमने मेरे रहते किसी और को चूज किया तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। फिर मिंग किया मैं युहाओ से कहा, अगर तुम मुझे चुनो तो मैं तुम्हारे साथ रहने को तैयार हूं।
और मैं तुम्हें सपोर्ट भी करूंगी। अब उस मिस्टीरियस लड़की की बारी थी। उसने एक शब्द भी नहीं कहा, बल्कि उसने अपनी सोल रिंग्स एक्टिवेट कर दिए, जिसे देखकर युहाओ चौंक गया। उसकी सोल रिंग भी लगभग वांगडोंग जैसी ही थी, जिसे देखकर युहाओ सोचता है, कहीं ये वांगडोंग की जुड़वा बहन तो नहीं। ये सोचते ही उसने वापस से कहा, मैं थर्ड लड़की को चुनता हूं। ये सुनकर लिंगलोचन और मिनकियांग गुस्सा होकर बोलने लगी, अगर वो वही लड़की है जिसे तुमने चुना है तो मैं उससे लड़ना चाहती हूँ और तुमसे भी। उसी समय दाई हुआविन ने भी कहा, मैं युहाओ से लड़ना चाहता हूँ क्योंकि मुझे वो लड़की चाहिए। ये सब सुनने के बाद इवेंट ऑर्गेनाइजर कहती है, मैं सभी लड़ना चाहते हैं, इसलिए तीन मैच होंगे और युहाओ को हर एक मैच लड़ना होगा। युहाओ क्या तुम
इसे एक्सेप्ट करते हो? युहाओ ने कहा कि हाँ मैं एक्सेप्ट करता हूँ। तभी बीच में वो मिस्टीरियस लड़की बोलती है, मैं इससे अग्री नहीं करती, मुझे नहीं लगता उनसे अलग अलग लड़ने की जरूरत है। मैं युहाओ के साथ टीम अप कर लूंगी और वे सभी एक ही समय में हमसे बैटल कर सकते हैं। युहाओ ने उस मिस्टीरियस लड़की की आवाज पहले भी कहीं सुनी थी,
लेकिन उसे याद नहीं आ रहा था। तभी अनाउंसर कहती है कि ये रूल्स के अगेंस्ट है। तब वो मिस्टीरियस लड़की कहती है, आज का दिन मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने इस दिन का लंबे समय से इंतजार किया है। यहाँ मौजूद सीनियर सिस्टर्स, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहती हूँ। जब आप अपने लवर से मिलने जा रही हो और अचानक कोई तीसरा व्यक्ति आपका रास्ता रोक गए तो आपको कैसा लगेगा? प्लीज मुझे युहाओ के साथ टीम अप करने दीजिए। मिस्टीरियस लड़की की बातें सभी मेल और फीमेल स्टूडेंट्स के दिल को छू जाती है। वे सब कहने लगे, हम तुम्हें सपोर्ट करते हैं। वहीं युहाओ सोच रहा होता है, रुको, क्या इस लड़की का मतलब है कि ये मुझे लाइक करती है? फिर वो लड़की युहाओ के बहुत पास आकर उसका हाथ पकड़ लेती है। जैसे ही उस लड़की ने युहाओ के हाथ को छुआ तो युहाओ की सोल फोर्स वाइब्रेट होने लगी और उस मिस्टीरियस लड़की की सोल फोर्स के साथ मैच होने लगी। ऐसा सिर्फ तब होता है जब दो soul masters fusion technique use करने के लिए कंपैटिबल होते हैं। और युहाओ को पहले से ही ऐसी फीलिंग लेस वांगडोंग के हाथ को छूने कर आई थी। फिर युहाओ ने उस लड़की से कहा, क्या तुम वांडोंग हो? तब वांडोंग यानी तांगुटुंग ने कहा, तुमने ये जानने ने बहुत समय लगा दिया, तुम एक इडियट हो। इस पर युहाओ सोचता है, जब हम एक ही रूम में एक साथ रहा करते थे तो हमने कभी साथ में नहीं नहाया। वांडोंग तब कपड़े बदलता था जब मैं कमरे में नहीं होता था। अब सब समझ में आ रहा है, मैं एक बहुत बड़ा इडियट हूँ। फिर युहाओ में तांगुटुंग से कहा, तुमने इस इडियट के लिए इतना कुछ सहा और किया, क्या तुम इस इडियट को एक चांस दे सकती हो? अगर तुमने इस इडियट को एक्सेप्ट नहीं किया तो ये बहुत दुखी हो जाएगा। मैं वादा करता हूं कि मैं हमेशा तुम्हें प्रोटेक्ट करूंगा और तुम्हें कभी अपने से दूर नहीं जाने दूंगा।
ये सुनकर तांगुटुंग तो काफी इमोशनल हो जाती है। उसकी आंखों से आंसू निकलने लगे। फिर उसने युहाओ से धीरे से कहा, तुम मेरे इडियट हो। ये कहते हुए उसका प्रपोजल एक्सेप्ट करती है और फिर वो दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़े हुए शर्माने लगते हैं। वो ये भी ढूंढ गए कि वे गेम के बीच में थे। तभी दाई हुआबिन कहता है, युहाओ तुम हमारे खिलाफ नहीं जीते हो, ये सब प्रपोजल और प्यार भरी बातें छोड़ो और पहले हमसे लड़ो। तब युहाओ ने कहा, वानडुन हम ये बैटल जरूर जीतेंगे। इससे गुस्से में दाई हुआबिन कहने लगता है, बेटों की बातें मत करो, तुम नहीं जानते कि, कि मैंने पिछले कुछ सालों में कितनी हार्ड ट्रेनिंग की है। ये सब आज के लिए ही थी। पास्ट में तुमने मेरी जो बेइज्जती की थी उसका मैं आज बदला लूंगा। मैं तुम्हें दिखाऊंगा कि अब मैं कितना स्ट्रॉन्ग बन गया हूं। उसने फिर मिन कियान से कहा, बैरियर बनाओ, आज मैं उसके घमंड को चूर चूर कर दूंगा। इस पर निंग कियान कहती है, तुम्हें यह बताने की जरूरत नहीं है, मुझे पता है क्या करना है। युहाओ ने उस लड़की को चुना जिसने अब तक अपना चेहरा भी नहीं दिखाया। मैं जीनियस हूं जो तुम्हें पसंद करती है, तुम्हें खुशी के आंसू रोना चाहिए क्योंकि मैं तुम्हारे जैसे लोग लाइक अराउंड वाले का सपोर्ट करने को तैयार थी। ये कहते हुए वो गाई हुआबन के चारों ओर एक प्रोटेक्शन बैरियर बना देती है। तभी लिंग लोचन ने भी कहा, युहाओ मैं तुमसे पहले भी लड़ चुकी हूँ और मैं तुम्हारी पावर से इम्प्रेस भी हुई हूँ, लेकिन दुख की बात है कि तुमने मुझे नहीं चुना। फिर लिंग लोचन अपनी आइस मार्शल सोल का यूज करके उन पर हमला करने लगती है। साथ ही दाई हुआबन भी व्हाइट टाइगर फॉर्म में बहुत तेजी से युहाओ पर अटैक करने जाता है। उसी समय तांगुटोंग तेजी से अपनी रेडिएंट बटरफ्लाई मार्शल सोल को एक्टिवेट कर देती है और फिर युहाओ के साथ उनके अटैक्स को गॉच करने लगती है। ये देखकर गुस्से ने दाई हुआबिन में कहा, सिर्फ फ्लाइंग टाइप स्किल्स का यूज करके मेरे हमलों से बचना जानते हो, अगर तुम एक असली मर्द हो तो मुझसे आमने सामने लड़ो। ये सुनकर युहाओ कहता है, हमने पहले भी कई लड़ाइयां लड़ी है, लेकिन क्या तुमने कभी मुझसे कोई लड़ाई जीती भी है? ये कहते हुए युहाओ दाई हुआबन की ओर एक एनर्जी बीम रिलीज कर देता है। अब वो देखकर दाई हुआबन कहने लगा, क्या तुम मजाक कर रहे हो? क्या तुम्हें लगता है कि वीक लाइट बीम अटैक मुझे हराने के लिए काफी है? फिर उस लाइट बीम को डिस्ट्रॉय करने के लिए दाई हुआबन ने व्हाइट टाइगर शॉक वेव से काउंटर अटैक किया, लेकिन वो लाइट बीम दाई हुआबन के व्हाइट टाइगर शॉक वेव को चीर कर निकल गया और साथ ही उस पर जा लगा। वो अटैक लड़ने के बाद दाई हुआबन एक ही जगह पर गोल गोल घूमने लगा। लिन लोचन और मिंग कियान युहाओ के खिलाफ कुछ नहीं कर सके, वे तीनों बुरी तरह से हार गए। हालांकि युहाओ जान चुका था कि वानडोंग एक लड़की है, मगर उसने अब तक उसका असली चेहरा नहीं देखा था, इसलिए उसने तांगुटोंग से शर्माते हुए पूछा, मैं तुम्हारा असली चेहरा देखना चाहता हूँ, क्या मैं देख सकता हूँ? इस पर तांगुटोंग ने सिर हिलाकर हाँ कहा। फिर जब युहाओ ट्रेडिशनल मास्क उतारने वाला था तो तांगुटोंग घबरा गई और सोचने लगी, क्या युहाओ को मेरा असली चेहरा पसंद भी आएगा? क्या होगा अगर उसे मेरा चेहरा पसंद नहीं आया और उसने मुझे रिजेक्ट कर दिया? युहाओ साफ साफ देख पा रहा था कि तानगुटुंग घबरा रही है, इसलिए उसने उसका हाथ पकड़ लिया और फिर मास्क हटा दिया। जब उसने मास्क हटाया तो तानगुटुंग के चारों ओर तेज रोशनी फॉग होने लगी। उसके लंबे और सुनहरे बाल चमक रहे थे और वो ऐसी लग रही थी जैसे वो स्वर्ग से आई हो। हर कोई उसे देख रहा था, वे अपनी पलक भी नहीं झपका रहे थे। दारी हुआ बिन जो गुस्से ने था, गोभी अचानक शांत हो गया और तांगुटुंग को देखने लगा। श्रेक सेवन मिलबस जैसे दे दे शाइतो जुसेंजी जियांगमैन और बाकी सब अकेडमी के स्टूडेंट्स जो वानडुंग को पहले से जानते थे, उन्हें विश्वास नहीं हो रहा था कि वानडुंग एक ब्यूटीफुल गॉडेस है। वे तांगुटुंग को घूरते रहे और अभी भी उन्हें यकीन नहीं हो पा रहा था कि वांगडुंग सच में एक लड़की है। यूहाओ को पूरा अंदर से हिल चुका था। उसे लगा कि ये सब बस सिर्फ एक सपना है, लेकिन जब उसे रियलाइज हुआ कि ये कोई ड्रीम नहीं है, तब उसके मुंह से बस एक सेंटेंस निकला। इतने साल में गॉडेस के साथ रह रहा था। तांगुटुंग उससे कहती है, मेरे परिवार में भेस बदलने की एक टेक्निक है जिससे मैं अपने चेहरे के शेप और वॉइस को थोड़ा बदल सकती हूँ। हालांकि बदलाव इतने बड़े नहीं हैं, लेकिन उन्हें बताना काफी मुश्किल है। तभी यूहाओ उसे ध्यान से देखकर कहता है, मैं देख सकता हूं कि तुम काफी अलग लग रही हो। तुमने खुद को एक यंग बॉय के रूप में इतनी अच्छी तरह छुपाया। यह सुनकर तांगुटुंग गुस्सा होने की एक्टिंग करती है और कहती है, मुझे माफ करना, वैसे भी तुम्हारे पीछे बहुत सारी लड़कियां हैं, तुम्हें मेरी जरूरत नहीं पड़ेगी। तब यूहाओ उसका हाथ पकड़ कर कहता है, तुम सॉरी मत बोलो, मैं स्टूपिड हूँ। क्या तुमने पहले ही नहीं कहा कि मैं तुम्हारा इडियट हूँ? अब अपनी बात से पीछे मत हटना। मेरा बिल पहले ही एक गॉडेस ने ले लिया है और उसकी जगह कोई और नहीं ले सकता। इसके अलावा अब वो गॉडेस मेरे पास खड़ी है। ये सुनकर पांगुटुंग मुस्कुराकर बोली, इडियट में मजाक कर रही थी। उसके बाद sea god blind date festival खत्म हो गया और यूहाओ और वांगडुंग उस गेम के विनर बन गए। था जहां उसे लगा था यूहाओ उसे पसंद नहीं करेगा, पर सब उल्टा हुआ और यूहाओ ने उसे फिट किया और वे कपल बन गए। साथ ही ब्लाइंड डेट गेम भी जीत लिया। इसके बाद यूहाओ अनाउंसर से पूछता है कि क्या अब हम यहाँ से जा सकते हैं या कोई और गेम होगा। तब एल्डर शुआन और बाकी एल्डर्स गेम को एंड करने के लिए कहते हैं, मगर तभी वहां मौजूद कुछ लोग कहते हैं, क्या हम यूहाओ और उस लड़की को चैलेंज कर सकते हैं? कम अनाउंसर गुस्से में कहती है, तुम लोग क्या पहले मर गए थे? अब चैलेंजिंग टाइम खत्म हो गया है और वे इस ब्लाइंड डेट फेस्टिवल के सबसे बेस्ट कपल है। उनका रिलेशनशिप हमेशा खुशहाल रहे। तब तान वुडोंग तो यूहाओ से कहती है, वापस जाने से पहले थोड़ा घूम लेते हैं, क्यों ना हम सी गॉड फेस्टिवल को देखने के बाद यहां से जाए। इस पर यूहाओ कहता है, मैं सी गॉड फेस्टिवल नहीं देखना चाहता, मैं सिर्फ तुम्हें ही देखना चाहता हूँ। तब तानवुटुंग कहती है, फिर तुम मुझे देखना कम बंद करोगे? तो युहाओ ने जवाब दिया कि ये करना बहुत मुश्किल होगा, मैं तुम्हें ही देखता रहूंगा और तुम मुझे रोक नहीं सकती हो। औरत का चक्कर मामू भैया, औरत का चक्कर बहुत बेकार होता है। ये सुनकर तानवुटुंग युहाओ से माफी मांगने लगती है, मुझे माफ करना, मैंने अपना जेंडर इसलिए छुपाया क्योंकि तभी युहाओ बीच में कहता है, मैं समझता हूं मुझे असल में काफी खुशी भी है कि तुमने अपना जेंडर छुपाया और मेरे साथ रही। ये सुनकर तांगुतुंग दंग रह गई, तुम खुश हो कि मैंने अपना जेंडर छुपाया? इस पर युहाओ ने जवाब दिया, अगर तुम एक लड़की के रूप में एकेडमी में एंटर करती तो हमें एक साथ रहने का ज्यादा मौका नहीं मिलता, और वैसे भी तुम बहुत क्यूट और अट्रैक्टिव हो, तुम्हारे लिए एकेडमी में मेरे साथ रहना इम्पॉसिबल होता और हमारा रिलेशनशिप आज के जैसा नहीं होता, हम अपनी फ्यूजन टेक्निक का यूज भी नहीं कर पाते। यह सुनकर तानबुतुंग शर्माने लगी और फिर बोली, चलो यहाँ से चलते हैं। और फिर वो आगे निकल गई। कभी युहाओ उसके पास जाकर मजाक में बोलने लगा, अब मुझे समझ आया कि जब तुम पहली बार एकेडमी में आई थी तो तुम इतनी अजीब से क्यों बिहेव कर रही थी और तुमने अकेले नहाने की जिद भी की थी। यह सुनकर तांगुतुंग गुस्से में कहती है, हालांकि फ्यूजन टेक्निक ट्राई करते समय हम एक ही बेड पर एक साथ सोए थे, लेकिन फिर भी तुम्हें पता नहीं चला कि मैं एक लड़की हूँ। युहाओ सीरियस होकर वापस से कहता है, वांगडुंग क्या तुम्हें याद है जब हमने पहली बार फ्यूजन टेक्निक आजमाई थी तो हम दोनों थकान से बेहोश हो गए थे और अगले दिन हमें क्लास के लिए देर हो गई थी और हमें मिस जाओ द्वारा पनिश किया गया था, जहां मिस जाओ में हम पर चिल्लाते हुए कहा था, क्या तुम दोनों डेट कर रहे हो या कुछ? मुझे डाउट है कि हमें कभी नहीं सोचा होगा कि हम कभी एक दूसरे को डेट करेंगे। वैसे वान डोंग एक बार तो पूछना ही भूल गया, क्या तुम आज रात मेरे साथ वो सब करने वाली हो? मेरा मतलब तुम आज रात मेरे कमरे में सोने वाली हो? ये सुनकर तांगुटुंग बड़बड़ाने लगी, ये तुम क्या कह रहे हो, ये पॉसिबल नहीं है, हम अपनी शादी के बाद ही वो सब कर सकते हैं। इस पर युहाओ हंसने लगा और बोला, तुम क्या सोच रही हो, मैं अपने कमरे में एक साथ कैलकुलेशन करने के बारे में बात कर रहा था, जैसे हम पहले एक साथ किया करते थे। इससे तांगुटुंग शर्मा जाती है और फिर कहती है, मैं आज तुम्हारे साथ कैलकुलेट नहीं करना चाहती हूँ, क्या पता तुम कुछ और करने के फिराक में हो, वापस जाओ और सो जाओ और मुझे भी जाकर सोने दो। युहाओ ने कहा, लेकिन मैं तुमसे और बात करना चाहता हूँ।
इस पर तांगुपुम ने कहा, चलो कल बात करते हैं। क्या तुम सी गॉड फेस्टिवल के बाद थके नहीं हो और आज तुम बहुत सस्पिशियस लग रहे हो? इसलिए अपने आप को तुमसे प्रोटेक्ट करने के लिए मैंने अपने कमरे में लौटने का फैसला किया है। ये कहकर तांगुटुंग अपने कमरे की ओर भागने लगी। तभी युहाओ ने उसका पीछा किया। युहाओ को पीछे आते देखता वो रुक गई और फिर पीछे मुड़कर युहाओ को हग किया। युहाओ, क्या तुम्हें पता है मैं बहुत टेंशन में थी? मुझे नहीं पता कि अगर तुमने मुझे एक्सेप्ट नहीं किया होता तो मैं क्या करती। तुम्हारे डिसीजन लेने से पहले मेरा दिमाग पूरी तरह से खाली था। मैं कई बार अपना मास्क उतारना चाहती थी, लेकिन मैं सोचती रही थी कि अगर तुम्हें मेरा असली चेहरा पसंद नहीं आया तो क्या होगा। अब सब कुछ ठीक हो गया है, लेकिन हम दोनों को एक दूसरे की नई पहचान को एक्सेप्ट करने के लिए और समय चाहिए। क्यों ना हम धीरे धीरे शुरुआत करें। यह सुनकर युहाओ का चेहरा अचानक बदल गया। तभी तांगुतुंग ने उससे पूछा, क्या तुम नाराज हो? कब युहाओ ने कहा, बिल्कुल नहीं, तुम सही हो। इस दुनिया में तुम ही हो जो मुझे सबसे ज्यादा समझती हो। यह सच है कि हमारे रिश्ते को बदलने के लिए और समय चाहिए, लेकिन अगर तुम मुझे अभी ये बातें बता रही हो तो क्या तुम मेरे साथ हल्की व्यक्ति की तरह व्यवहार नहीं कर रही हो? इस पर तांगुटुंग ने कहा, तुम हो ही एक ठकी, मैं अब जा रही हूँ। तभी युहाओ उसे पीछे से कसकर पकड़ लेता है। हान वुटुंग ने फिर भी भागने की कोशिश की, मगर युहाओ ने उसे जाने ही नहीं दिया और बोला, तुम्हारी हिम्मत ऐसे हुई मुझसे दूर भागने की? क्या तुम सच में सोचती हो कि मैं तुम्हें जाने दूंगा? और तुमने मुझे खड़की भी कहा। तुम्हें पता होना चाहिए कि मैं तुम्हारी परमिशन के बिना कुछ भी नहीं करूंगा। मैं तब तक इंतजार करने को तैयार हूं जब तक तुम मुझे पूरी तरह से एक्सेप्ट नहीं कर लेती हो। आगे से मुझसे दूर भागने के बारे में कभी मत सोचना। हान वुटुंग युहाओ से अलग नहीं हो पा रही थी, क्योंकि युहाओ उसे छोड़ने का नाम नहीं ले रहा था, इसलिए उसने अपना चेहरा घुमाकर कहा, तुम्हें इंतजार करना ही होगा, भले ही जीवन भर के लिए हो, तुम्हारे पास कोई और रास्ता नहीं है। अब इसके बाद तांगुटुंग युहाओ को एक पाउच देती है। जब युहाओ ने इसके बारे में पूछा तो तांगुटुंग ने कहा कि मुझे भी नहीं पता, फर्स्ट अंकल ने मुझे ये दिया था। उन्होंने कहा अगर मुझे कभी कोई ऐसा व्यक्ति मिले जिसके साथ मैं अपना जीवन बिताना चाहूँ तो उसे मैं ये पाउच दूं। उन्होंने मुझे देखने भी नहीं दिया कि इसके अंदर क्या है। फर्स्ट अंकल से तांगुटुंग का मतलब केयर स्काई सेक्ट के करंट लीडर से है और हम सभी उसे सोल लैंड वन से जानते हैं। वो पाइथन बीस्ट बामिंग है। वो की दोस्त अभी सोल लैंड टू में उसने एक अलग नाम मुटियान से पुनर्जन्म लिया है। वो अभी ह्यूमन फॉर्म में है।
और पियर स्काई सेक्ट को चला रहे हैं। इसके बाद यूहाओ उस पाउच को ध्यान से देखने लगता है। ये एक अजीब पाउच है, सेक्ट लीडर मुझे ये पाउच क्यों देंगे? इतना कहकर यूहाओ ने उस पाउच को खोलने की कोशिश की, लेकिन तभी तांगुटू ने उसे रोक दिया और कहा, तुम्हें इसे अभी नहीं खोलना चाहिए, नहीं तो ये टूट जाएगी। फर्स्ट अंकल ने इस पर अपनी मेंटल सी पावर यूज की है, इसे जबरदस्ती खोलने से अंदर जो ही चीज है वो टूट जाएगी। एक बार जब तुम्हारी मेंटल पावर हायर लेवल तक पहुंच जाएगी कब तुम इस सी को तोड़ पाओगे। इसके बाद यूहाओ तांगुटुंग को उसके कमरे तक छोड़ने जाता है। फिर जब वो पहुंच जाती है तब यूहाओ कहता है, मैं अब जा रहा हूँ, लेकिन क्या हम सच में कुछ समय के लिए एक साथ कल्टीवेट नहीं करेंगे? तब तांगुटुंग कहती है, नहीं, हम अभी एक साथ कल्टीवेट नहीं कर सकते हैं, लेकिन शायद कुछ समय बाद हम कर सकते हैं। ये कहते हुए तांगुटुंग अपने कमरे में भाग गई और दरवाजा बंद कर दिया। फिर यूहाओ भी अपने कमरे में जाकर सो गया। पूरी रात यूहाओ सपने में तांगुटुंग को देखता रहा और उसका नाम पुकारता रहा। अगले दिन सुबह को एक व्यक्ति आया और उसका दरवाजा खटखटाने लगा। यूहाओ को लगा कि वो तांगुटुंग है और उसने जल्दी से उसका नाम पुकारते हुए दरवाजा खोला। असल में वो तांगुटुंग नहीं बल्कि हेड मास्टर यान थे। वो बोलते हैं, तुम किसे बुला रहे हो और तुम अभी भी नींद में क्यों चल रहे हो? जाकर रात के बाद तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है। कब यूहाओ ने कहा, गुड मॉर्निंग हेड मास्टर, मुझे माफ करना। यान ने मुस्कुराकर वापस कहा, कांग्रेचुलेशन यूहाओ, मुझे लगता है कि तुम्हें कभी नहीं पता था कि वानडोंग एक लड़की है। कब यूहाओ ने उनसे पूछा, आपके भाषण से ऐसा लगता है कि आपको इसके बारे में बहुत पहले से पता था। कब हेड मास्टर ने कहा, बिल्कुल मैं जानता हूँ, सिर्फ मैं ही नहीं यहाँ पर किसी गॉड पवेलियन मास्टर मुलाव को भी शुरू से पता था। टी गॉड पवेलियन के हॉल में एक किताब है जिसमें रेयर मार्शल स्पिरिट्स के सभी रिकॉर्ड है। उस किताब में साफ साफ लिखा है कि goddess butterfly female spirit masters पर ही अपीयर होती है। यही कारण है कि जब वांगडोंग में एकेडमी ने एंटर किया था, कब से ही हम जानते थे कि वो एक लड़की थी। ये सब सुनने के बाद यूहाओ पूछता है, फिर आपने मुझे क्यों नहीं बताया? और यहाँ तक कि मुझे एक ही रूम में उसके साथ अकेले रहने की इजाजत भी दी। इस पर हेड मास्टर कहते हैं, मुझे विश्वास है कि तुम जानते हैं कि वान दो पियर स्काई सेक्ट से है और वो वही है जो सेक्ट की अगली लीडर बनेगी। श्रेक अकेडमी के रिलेशंस क्लियर स्काई सेक्ट के साथ अच्छे हैं, इसलिए हम उसे एक्सपोज नहीं करेंगे। अगर हमने तांगुटोंग को एक्सपोज किया तो क्लियर स्काई सेक्टर के एनिमी तांगुटोंग को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर सकते हैं। अब चलो जल्दी सी गॉड पवेलियन मास्टर और बाकी एल्डर्स तुमसे बात करना चाहते हैं।
उसके बाद यूहाओ हेड मास्टर यांग के साथ चला गया। फिर जब सी गॉड मीटिंग खत्म हो गई और head master Yang pavilion gate के पास यूहाओ से बात कर रहे थे तो तांगुटुंग दीवार के पीछे छिपकर यूहाओ को देख रही थी। तब यूहाओ को पता चल जाता है कि कोई छुपकर उसे घूर रहा है। हेड मास्टर यान को पहले ही पता चल गया था कि वो तांगुटुंग है, इसलिए उन्होंने यूहाओ से कहा, तांगुटुंग न केवल स्ट्रांग है बल्कि वो प्लेयर स्काई सेक्टर की फ्यूचर लीडर की है, उसकी अच्छी देखभाल करना। मुझे आशा है कि तुम दोनों हमेशा खुश रहोगे। फिर हेडमास्टर याम के जाने के बाद जब यूहाओ ने मुड़कर तांगुटुंग को देखा तो वो देखता ही रह गया। तांगुटुंग में एक सुंदर ड्रेस पहनी हुई थी और ऐसा लगता है कि वो चाहती थी कि उसे यूहाओ सबसे पहले देखे। यूहाओ ने कहा, तांगुटुंग तुम आज बहुत सुंदर लग रही हो, मैं बस तुम्हें देखता ही रहना चाहता हूँ। इस पर तांगुटुंग कहती है, क्या तुम्हें आज ही इसके बारे में पता चला? तब यूहाओ ने कहा, बिल्कुल नहीं, तुम पहले भी सुंदर थी लेकिन तुम लड़कों के कपड़ों में एक लड़की थी, इसलिए मेरी तुमसे कुछ भी कहने की हिम्मत नहीं थी, लेकिन अब सब गलत है। मैं जब चाहे तुम्हें अपनी दिल की बात बता सकता हूँ। यूहाओ ने अब तक ब्रेकफास्ट नहीं किया था, इसलिए तांगुटुंग ने उसके लिए एक स्पेशल ब्रेकफास्ट बनाया था। यूहाओ बस उस टिफिन बॉक्स को ही देखकर बहुत खुश हो जाता है क्योंकि ये उसके लिए पहली बार था कि किसी ने उसके लिए ब्रेकफास्ट बनाया है, और वो भी इतने प्यार और सजावट के साथ। यूहाओ साफ देख पा रहा था कि तांगुटुंग ने उस ब्रेकफास्ट को बनाने के लिए बहुत मेहनत की है। उसके बाद यूहाओ ने खाना शुरू किया और उसे ये इतना पसंद आया कि वो कहने लगा, मैं बहुत खुश हूं कि मुझे तुम्हारे जैसी वाइफ मिली, मैं इससे ज्यादा कुछ और नहीं मान सकता, इस खाने का टेस्ट बहुत अच्छा है। तब तांगुटुंग पूछती है, तुमसे किसने कहा कि मैं तुम्हारी वाइफ बनूंगी? इसके बाद दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़ लेते हैं और आप सभी अपने दिमाग से गंदे ख्याल निकाल दो, अभी ऐसा कुछ नहीं हुआ है, बस ये पार्ट खत्म हुआ है।